हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ इस ब्यूटीफुल डिज़ाइन की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये डिज़ाइन, ये पैटर्न देखिए हमारा कितना सुंदर, कितना प्यारा डिज़ाइन है ना। बहुत ही अच्छी इस डिज़ाइन की लुक आ रही है। फोर सिलाइयों का, चार सिलाइयों का बिल्कुल सिंपल डिज़ाइन है ये, लेकिन देखने में ये बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है देखिए, और बिल्कुल अलग सा डिज़ाइन लगता है ये। इसे आप लेडीज़ के cardigan में, जैकेट में, बच्चों के किसी भी प्रोडक्ट में डाल सकते हैं। ये बहुत ही प्यारा लगेगा। blouse वगैरह बनाना चाहते हो, kurti बना रहे हो अपने लिए, किसी भी चीज़ में डाल सकते हो। हर एक चीज़ में ये जच कर आएगा। सीधी तरफ से ऐसे और उल्टी तरफ से ये इस तरह से बनता है। और इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो फाइव के मल्टीपल से होंगे। इसके लिए जो हमें फंदे चाहिए ना, जैसे ये वाले दो उल्टे फंदे, तीन फंदों में ये डिज़ाइन, ये पांच फंदे हैं, तो आपने पाँच पाँच के मल्टीपल से फंदे डालते जाना है। पाँच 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 इस तरह से। लास्ट में ये देखिए, ये दो फंदे तो डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए और एक एक फंदा दोनों तरफ से एस स्टिच का। पाँच पाँच करते हुए जाइए, लास्ट में आपके चार फंदे होने चाहिए, तो ये डिज़ाइन आपका अच्छे से सेट हो जाएगा। तो यहाँ पर सिलाई में मैंने फंदे डाल लिए हैं, नाइनटीन फंदे लिए हैं मैंने सिलाई में ऐसे। अब सीधी तरफ से हमने पूरी रो सीधी बना लेनी है आपने, क्योंकि ये डिज़ाइन हमारा उल्टी तरफ से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो उल्टी तरफ से डिज़ाइन की फर्स्ट रो आएगी। इस फर्स्ट फंदे को उतार लेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये एक, ये दो, दो फंदे सीधे बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। अब इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक इन्हीं पांच फंदों को हमने बार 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 पूरी सिलाई में रिपीट करते जाना है। दो फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे। फिर से इसी डिज़ाइन को रिपीट करेंगे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। अब लास्ट में ये तीन फंदे बचेंगे, जिसमें से धागा दूसरी तरफ करते हुए दो फंदे हम सीधे बना लेंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए डिज़ाइन की फर्स्ट रो पूरी बनाकर हमने कंप्लीट कर लेनी है। अब सेकंड रो है हमारी सीधी तरफ से। इस फर्स्ट फंदे को पहले उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, ये दो फंदे हमारे उल्टे, एक और ये दो। दो फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा हम अपनी तरफ रखेंगे, इस फंदे को ऐसे आगे से ऐसे बिना बुने उतार लेंगे। अब एक फंदा ये, एक फंदा ये, इन दोनों फंदों को आगे से ऐसे सीधा बनाएंगे। धागा हमने अपनी तरफ रखा है, देखिए ऐसे इन फंदों को आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए ये जाली डल गई हमारी, जो हमारे ये बल है इसे जाली बोलते हैं। अब जो ये वाला फंदा हमने स्किप किया था इसे उठाएंगे, इस फंदे के ऊपर से ऐसे गिरा देंगे, इस तरह से। तीन का एक कर दिया हमने यहाँ पर। तो इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक जितना डिज़ाइन हमने बनाया है, इसी डिज़ाइन को रिपीट करना है। दो फंदे उल्टे बनाएँगे, जाली डालेंगे, यहाँ पर तीन का एक करेंगे। अब फिर से इसी डिज़ाइन को बनाएँगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, ठीक है, धागा अपनी तरफ रखते हुए इस सीधे फंदे को ऐसे स्किप कर लेंगे, इस तरह से उतारा। अब एक फंदा ये, एक फंदा ये, इन दोनों फंदों को आगे से सिलाई डालनी है इस तरह से, दो का एक कर लेना है ऐसे। फिर इसे उतारे हुए फंदे को इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। अब फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर धागे को अपनी तरफ ही रखना है, हमने उधर नहीं करना है क्योंकि यहाँ पर हमने जाली डालनी है। इस फंदे को ऐसे बिना बुने जैसे सीधा फंदा बनाते हैं ऐसे ही स्किप करेंगे। अब इन दो फंदों को आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करना है। धागा हमने अपनी तरफ रखा हुआ है, ऐसे दो का एक करेंगे तो ये हमारी जाली डल जाएगी। अब इस फंदे को ऊपर से ऐसे गिरा देंगे, तीन का एक हो गया। फिर धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, एक फंदा सीधा। ऐसे करते हुए डिज़ाइन की सेकंड रो भी पूरी हमने बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। सेकंड रो बनाने के बाद अब हमने डिज़ाइन की थर्ड रो बनानी है। थर्ड रो में देखिए क्या करेंगे, फर्स्ट फंदे को उतारा, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये एक फंदा पहले उल्टा बनाएंगे, फिर सिलाई पर इस तरह से ऐसे बल देंगे, फिर ये जाली वाले फंदे को भी उल्टा बना लेंगे। तो इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक जितना डिज़ाइन है इसी डिज़ाइन को पूरी सिलाई में आपने बार बार रिपीट करना है। दो फंदे सीधे, फिर एक फंदा ये उल्टा, फिर जाली डालेंगे, एक फंदा उल्टा। अब फिर से इसी डिज़ाइन को रिपीट करेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, दो फंदे हम सीधे बनाएंगे, धागा अपनी तरफ। अब पहले ये एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे, फिर सिलाई पर इस तरह से बल देंगे, जाली डालेंगे ना, ये जाली वाले फंदे को उल्टा बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ, फिर से ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा उल्टा, सिलाई पर इस तरह से बल देंगे, इस जाली वाले फंदे को भी उल्टा बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए डिज़ाइन की ये थर्ड रो हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर देनी है। अब रो फोर, डिज़ाइन की चौथी सिलाई है हमारी सीधी तरफ से। इस फर्स्ट फंदे को उतारना है, धागा अपनी तरफ, ये एक, ये दो।
दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, ये तीन फंदे सीधे, एक, दो, ये तीन। अब इस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक जितना डिज़ाइन है इसी डिज़ाइन को पूरी सिलाई में हमने बार बार रिपीट करना है। दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे। धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से ये दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। धागा अपनी तरफ, लास्ट में ये दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा। ऐसे करते हुए डिज़ाइन की चौथी सिलाई, फोर्थ रो हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। चार सिलाइयों का फ्रेंड्स ये हमारा डिज़ाइन है। चार सिलाइयों में ये इतना डिज़ाइन बनकर आएगा। बार बार इन्हीं चार सिलाइयों को हमने रिपीट करते जाना है। अब देखिए उल्टी तरफ से हमारी, जैसे हमने फर्स्ट रो बनाई थी ना, ये दो फंदे सीधे, ये तीन फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, सेम टू सेम वैसे ही ये वाली रो बनानी है आपने। तो ऐसे ही आगे आगे आपने डिज़ाइन को बनाते जाना है। तो आपका इस तरह से देखिए ये ब्यूटीफुल, बहुत ही प्यारा और आसान, देखिए कितना आसान है ना, मैंने आपको पहले ही बोला था कि बहुत आसान डिज़ाइन है। तो इस तरह से बनकर आएगा, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जिस भी प्रोजेक्ट में आपने ट्राई करना है तो मेरे साथ शेयर भी ज़रूर करना है आपने। तो अगर आज की वीडियो आपको मेरी पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.